नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचे दोस्त आज लिकर के आया हूँ दोस्तों आप सभी के लिए एक अनुखी जानकारी जो आपके लिए बेहत महतोपून होगी दोस्तों हमारे समाज में सुपारी का प्रयोग दो तरह से किया जाता है एक तो पूजा पाठ में और दूसरा पान वा पान मसाले में लेकिन लोगों में ये धालना है कि इसके सिवन से उनके स्वास्थे को हानी होगी बहुत कम लोग ही जानते हैं दोस्तों कि सुपारी और शधियो गुणों से भरपूर होती है इसमें प्रोटीन 4.9 प्रतिर्शत कार्बो हाइट्रेट 47.2 प्रतिर्शत कार्बो हाइट्रेट 47.2 प्रतिर्शत वसा 4.4 प्रतिर्शत और खनीज द्रव्य एक प्रतिर्शत होता ह साथ ही इसमें टैनिंग, गैलिक एसीड, लिगनीन, एरिकोलीन और एरिकीन जैसे एलकेलाइड भी पाये जाते हैं दोस्तों आईए आज हम सभी सुपारी से होने वाले लाभों के बारे में जानते हैं दोस्तों नमबर वन, डाइबिटीज के कारण कई लोगों को बार-बार मुह सुखने की समस्या होती है इसलिए ऐसे लोगों को सलाह दी जाती है कि जब भी मुह सुखे एक सुपारी का टुकड़ा मुह में रखें क्योंकि इसे चबाने से बड़ी मात्रा में सलाइवा निगालता है नमबर टू, सुपारी में एंटी बैक्टिरियल गुन होते हैं इसे जला कर इसका पाउडर बना लें और रोजाना मंजन के रूप में अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो दातों की साइन से बचाओ किया जा सकता है इससे आपके दात भी चमकने लगेंगे नमबर टू, सुपारी का काढ़ा बना कर घाव पर लगाएं इसके बारी चून को लगाने से भी खून बहना बंध हो जाता है कुछ ही देर में घाव भरने लगता है नमबर फूर, सुपारी खाने से तंत्रिका तंत्र उत्तेजित होता है इस पर हुए एक रिसर्च से भी यह बात सामने आई है कि इससे चबाने से तनाव महसूस नहीं होता है इससे आप डिप्रेशन की बिमारी से बचे रहेंगे दोस्तों नमबर फाइव, सुपारी में एंटियोक्सिडेंट मौजूद होते हैं जो विशहले पदार्थों और फ्री रेडिकल्स को बाहर निकालने में मदद करते हैं इससे हमारा शरीर रोगों से बचा रहता है नमबर सिक्स, जिन लोगों को इसकी जो फ्रीनिया जो की एक दिमागी बिमारी है उनको सुपारी के सेवन की सलाह दी जाती है एक रिसर्च में ये बात सामने आई है कि इस बिमारी में जो रोगी सुपारी का सेवन करते हैं उनके लक्षणों में सुधार होता है नमबर सेवन, सुपारी में मौजूद टैनिन नामकता तो एंजियो टेंसिन हाई बलड प्रेशर के कंट्रोल में उप्योगी है दुनिया भर में लाखों लोग सुपारी का सेवन करते हैं सुपारी जो दुनिया के कई छेत्रों में खाई जाती है वो दू अलग अलग बनस पान की बेल में लिप्टा हुआ पीपर बेटल से आता है दोस्तों अक्सर सुपारी का प्रियोग गुटखा में तंबाकू के साथ सेवन किया जाता है लोंग इलाची या शक्कर स्वाद बढ़ाने के लिए प्रियोग किये जाते हैं जो लोग सुपारी चबाते हैं वो लो ज्यादा लार को या तो थूप देते हैं या निगल लेते हैं परहम परागत रूप से सुपारी मौखिक स्वक्षता भूख और लार के उत्पात के लिए फायदे मंद होते हैं अब वैज्यानिकों को पता चला है कि सुपारी चबाने से मूं के कैंसर का खत्रा बढ़ जात होते हैं सुपारी एश्याई महाद्वीप के दक्षन प्रसांत द्वीप समुव दक्षन पूर्व एश्या पाकिस्तान और बंगलादेश में एक साइको एक्टिव ट्रग के रूप में लोग प्रिय है यह निउजिलेंड और ऑस्ट्रेलिया में उन लोगों द्वारा इस् वी सारा में सब्ता हमें एक बारा अपने फूड़ा सा लि या वो चबाया यह आपके लिए लाफकारी हो सकता है लेकिन इसके सान आककर्यु इस्तेमाल करें अगली बार तो अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ एक और महतोपून जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों